नमस्कार दोस्तों, आपका हार्दिक स्वागत है हमारे YouTube channel हर सपना कुछ कहता है। तो दोस्तों, हमेशा की तरह से मैं श्वेता फिर से आपके सामने उपस्थित हूँ आपके सपनों की समस्याओं का हल लेकर। तो दोस्तों, आज सपने की सीरीज़ में हमारा विषय है sapne me Paisa dekhna. अच्छा, तो सपने में पैसे तो सभी देखते हैं, लेकिन ये सपना बहुत लोगों को बहुतायत मात्रा में आता है। इसका एक सबसे बड़ा मनोवैज्ञानिक कारण ये भी है कि हम मोस्टली अपने जीवन से संबंधित सभी वस्तुओं का क्रय पैसों के माध्यम से करते हैं, और वैसे भी देखा जाए तो आज के ज़माने में सबसे ज़्यादा वैल्यू इंसान पैसों को ही देता है। तो इस वजह से बहुत सारे साइकोलॉजिकल रीज़न की वजह से या पैसों के ही बारे में ज़्यादा सोचने से भी पैसों से संबंधित सपने ज़्यादा आते हैं। लेकिन कुछ सपने अलग होते हैं, कुछ सपने आध्यात्मिक होते हैं, और ख़ासकर यदि तीन बार से ज़्यादा कोई सपना देखा जाए तो निसंदेह रूप से उस सपने का कुछ आध्यात्मिक महत्व व उसका कुछ आध्यात्मिक संकेत भी होता है। तो दोस्तों, सपने में हम पैसे पाते हुए भी देखते हैं, सपने में पैसे को खोते हुए भी देखते हैं। तो क्या मतलब होता है इन सपनों का, तो हम उसको जानने का आज इस वीडियो के माध्यम से प्रयास करेंगे। तो दोस्तों, यदि सबसे पहला मैं ये बात करूं कि आपको कहीं से धन आप बचा रहे हैं, मतलब आप कोई भी आ, किसी गुल्लक में डाल रहे हैं या आप किसी एफडी में डाल रहे हैं, सपने में आप पैसे को किसी न किसी माध्यम से उसे बचाने का प्रयास कर रहे हैं या उसे बचाकर कहीं सेविंग कर रहे हैं, तो दोस्तों ये सपना बहुत ही भाग्यशाली है। यह बताता है कि आपके आने वाले वक्त में बहुत सारा आप धन प्राप्त करेंगे और आप धन इकट्ठा भी करेंगे, और हो सकता है कि आपको कहीं से एक इकट्ठा धन आने की सूचना प्राप्त हो जाए। दोस्तों, वैसे भी सपने में धन मिलना बहुत अच्छा सपना होता है, जहाँ तक कि स्वप्न शास्त्र के अनुसार। दोस्तों, यदि आपको कहीं से पैसा मिल रहा है सपने में, खासकर वो मुफ्त का धन हो जो आपको कहीं से सडनली मिल जाए, लेकिन उसमें दो चीज़ का ध्यान रखना है कि वो जो भी पैसा आपको मिला है वो अगर आपको सपनों में मेहनत का पैसा मिल रहा है तो वो आपको बहुत बरकत देने वाला, बहुत निकट भविष्य में बहुत बरकत देने वाला धन का आगमन आपके जीवन में हो सकता है। लेकिन यही पैसा अगर आप देख रहे हैं कि आप किसी बेईमानीपूर्ण तरीके से या किसी को सताकर अन्याय से आप कोई पैसा सपने में ले रहे हैं, तो हो सकता है कि निकट भविष्य में आपके जीवन में पैसे से संबंधित कोई परेशानी आ जाए। दोस्तों, इसी तरह अगर आप सपना देखते हैं कि कोई संत, ऋषि, महात्मा, यहाँ तक कि देवी देवता आपको कुछ पैसे, रुपए, सिक्के दे रहे हैं, तो दोस्तों यह सपना बहुत ही ज़्यादा शुभ होता है। यह बताता है कि निकट भविष्य में आपके सौभाग्य में बहुत ज़्यादा वृद्धि होने वाली है।
दोस्तों, इसी तरह से आप देखते हैं कि बहुत सारे पैसों का ढेर लगा हुआ है, ढेरों पैसे, और आप सिर्फ उसे देख रहे हैं, तो दोस्तों आने वाले समय में आप अपनी ज़िंदगी का बहुत आरामदेह पल बिताने वाले हैं। मतलब कि आपको बहुत ज़्यादा बिना मेहनत के आपको जीवन में बहुत ज़्यादा ज़्यादा सफलता और बहुत ज़्यादा धन का आगमन आपके ज़िंदगी में होने वाला है। दोस्तों, इसके अलावा यदि आप सपने में देखते हैं कि आप किसी व्यक्ति को, गरीब व्यक्ति को, साधु संत को या किसी भी व्यक्ति को आप पैसे दान दे रहे हैं, तो दोस्तों यह सपना भी बड़ा शुभ है। यह बताता है कि निकट भविष्य में आप कोई शुभ काम, कोई धार्मिक काम कर सकते हैं या आपके जीवन में जिस समस्या से बहुत दिन से परेशान थे, आप बहुत जल्दी उस समस्या से बाहर आ जाएंगे। दोस्तों, लेकिन धन से संबंधित सारे सपने अच्छे नहीं होते। बहुत सारे सपने ऐसे भी होते हैं जो हमारे परेशानी का कारण बन सकते हैं। जैसे कि आप किसी को धन पे कर रहे हैं, मतलब आप किसी को जो पैसा है आप या तो उधार दे रहे हैं या उसको चुका रहे हैं या आपने कोई सामान लिया आप उसका पैसा पे कर रहे हैं, तो दोस्तों ये सपना बताता है कि हो सकता है कि निकट भविष्य में आपको अपने जीवन में कुछ चैलेंजेस, कुछ परेशानियों, कुछ चुनौतियों का सामना करना पड़े। और ख़ास कर सबसे मेन चीज़ जो ये इंडिकेट करता है ड्रीम, वो यह बताता है कि हो सकता है कि चीज़ें आपके प्लान के अकॉर्डिंग मूव ना करें। दोस्तों, इसके अलावा आप सपने में देखते हैं कि आपका पैसा खो गया। दोस्तों, यह सपना भी बुरा होता है। यह बताता है कि आपको निकट भविष्य में कुछ परेशानियों का सामना करना पड़ेगा या आपको सडनली लग रहा हो कि आपको सफलता मिलने वाली है, लेकिन अचानक से कोई ऐसी रुकावट आएगी जिसके बारे में आपने सोचा भी नहीं होगा। तो मतलब आपके जीवन में आने वाली किसी परेशानी, किसी बुरी परिस्थिति को फेस करने के लिए आपको तैयार रहना पड़ेगा अगर आप इस तरह का सपना तीन बार से अधिक देखते हैं। दोस्तों, इसके अलावा यदि आप सपना देखते हैं कि आपका पैसा या रुपया आप गिन रहे हैं, ज़रूरी नहीं कि वो पैसा या रुपया आपका ही हो, किसी और का भी हो सकता है, लेकिन आप सपने में उस पैसों को या रुपये को गिन रहे हैं, तो दोस्तों यह सपना आ, भी बहुत अच्छा नहीं होता। यह बताता है कि निकट भविष्य में आपकी ज़िंदगी में कोई बहुत बड़ा एक्सपेंस आने वाला है, मतलब बहुत बड़ा खर्चा आपकी ज़िंदगी में आने वाला है। दोस्तों, इसके अलावा आप सपना देखते हैं कि किसी ने आपका पैसा चुरा लिया, तो दोस्तों यह भी निसंदेह रूप से एक अच्छा सपना नहीं है। सपना बताता है कि निकट भविष्य में आपको अपने जीवन में किसी खतरे का, किसी परेशानी का सामना करना पड़ सकता है। दोस्तों, इसके अलावा sapne me Paisa मिलना एक बहुत पॉजिटिव सपना होता है। ये सपना बताता है कि आपके जीवन में धन आगमन आएगा, जीवन में सुख समृद्धि और शांति आने वाली है। दोस्तों, इसके अलावा यदि आप सपने में देखते हैं कि आप नोटों को लेकर उन्हें फाड़ रहे हैं, पैसों को फाड़ रहे हैं, बर्बाद कर रहे हैं, जला रहे हैं, तो दोस्तों ये सपना बताता है हो सकता है कि निकट भविष्य में आपको किसी फाइनेंशियल क्राइसिस का सामना करना पड़ सकता है। बट लेकिन दोस्तों, सपने के प्रेडिक्शन के इसमें ये बात का ध्यान रखें कि जब कोई सपना तीन बार से अधिक आता है तो निस्संदेह रूप से आपको एक आध्यात्मिक संकेत होता है जो आपके आने वाले फ्यूचर की ओर संकेत करता है। और बहुत सारे सपने हमारे साइकोलॉजिकल रीज़न से भी होते हैं। तो दोस्तों, सपनों की भाषा को समझिए और अपने ऊपर उसके प्रभाव को समझिए कि आपके ऊपर वो प्रभाव कितने इफ़ेक्टिव हैं, फिफ्टी परसेंट या हंड्रेड परसेंट। फिर उसके हिसाब से आपको काम करना है और अपने जीवन में आगे बढ़ते जाना। तो दोस्तों, आशा करती हूँ आपको हमारी आज की दी हुई जानकारी पसंद आई होगी। ऐसी और रोचक जानकारियों के लिए कृपया आप हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर अवश्य करें। तब तक के लिए दोस्तों नमस्कार।